नमस्कार, आप देख रहे हैं Hcn News और मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देशद्रोह के मामले में सजाए मौत पा चुके Pervez Musharraf का नया बयान अब सामने आया है। बीमार चल रहे पाकिस्तान के पूर्व तानाशाह Pervez Musharraf ने कहा है कि देशद्रोह के मामले में अदालत द्वारा सुनाई गई उन्हें सजाए मौत बदले की भावना पर आधारित है। मंगलवार को अदालत ने मुशर्रफ को मृत्युदंड की सजा सुनाई थी और इस सजा पर उनकी प्रतिक्रिया पहली बार आई है। हालांकि इस फैसले का पाकिस्तान की सेना ने विरोध किया है। अदालत द्वारा सजा सुनाए जाने के बाद Pervez Musharraf के समर्थकों ने छोटी छोटी रैलियां निकाली। मुशर्रफ पर संविधान को निष्प्रभाव बनाने और पाकिस्तान में नवंबर दो हज़ार सात में गैर संवैधानिक आपातकाल लगाने का आरोप था। यह मामला दो हज़ार तेरह से लंबित था। उनकी पार्टियों की ओर से जारी एक वीडियो में मुशर्रफ ने कहा है कि इस तरह के फैसले का कोई उदाहरण नहीं है जब न तो प्रतिवादी और न तो उनके वकील को अपने बात रखने का मौका दिया गया हो। उन्होंने कहा है कि अदालत ने दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस के बीच उन पर मुकदमा चलाया और दुबई में बयान दर्ज करने के उनके आग्रह को ठुकरा दिया गया था। मुशर्रफ इलाज के लिए देश से बाहर गए थे और दो हज़ार सोलह से वह दुबई में रह रहे हैं। मुशर्रफ ने कहा कि अदालत के फैसले पर सवालिया निशान है और इसमें कानून का पालन भी नहीं किया गया है। उन्होंने कहा है कि मैं यह कहूंगा कि इस मामले में संविधान के तहत सुनवाई की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी उस पर सुनवाई हुई क्योंकि कुछ लोगों के मन में मेरे प्रति बदले की भावना है और एक व्यक्ति को इस मामले में निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति और तानाशाह Pervez Musharraf को फांसी की सजा सुनाई गई है। मंगलवार को इस्लामाबाद के विशेष अदालत ने मुशर्रफ को राष्ट्रद्रोह के मामले में दोषी करार देते हुए फांसी की सजा सुनाई है। लेकिन यह पहली बार नहीं है जब किसी राष्ट्र के प्रमुख को किसी जुर्म के लिए मौत की सजा सुनाई गई हो। पहले भी ऐसा हो चुका है। दुनिया के कई देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को सजाए मौत दी गई है, जिसमें सद्दाम हुसैन से लेकर और कई बड़े नेता और देश के प्रधानमंत्री शामिल हैं। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति को मौत की सजा सुनाए जाने के बाद पाकिस्तान के कई लोगों का यह कहना है और देश दुनिया में भी कई लोग ये मानते हैं कि कहीं ना कहीं ये बाजवा को संदेश तो नहीं है। आप क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताएं। और जो दर्शक Hcn News पहली बार देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।